नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में दोस्तों आज किस बीडियो में आपको बताऊंगा कि यदि आप अपना इमेल आड़ी भूल गए हैं कि हमारा इमेल आड़ी क्या था तो कैसे अपने इमेल आड़ी को रिकभर करेंगे और कैसे जानेंगे कि हमारा इमेल आड़ी क्या था साथ ही आपको ये भी बताऊंगा कि आप ये भी पता लगा सकते हैं अपने मुबाइल नमबर के दोरा कि हम अब तक अपने मुबाइल नमबर से कितने इमेल आड़ी क्रियेट कर चुके हैं तो दोस्तों ये जानने के लिए कि हमारा email id क्या था या फिर ये जानने के लिए कि अब तक हम अपने mobile number से कितने email id बना चुके हैं इसके लिए आपको open करना होगा अपने chrome browser को आपके phone में जो भी browser है आप उस browser को open कर सकते हैं मैं यहाँ पर chrome browser को open कर रहा हूँ तो दोस्तों वीडियो को सुरू करने से पहले आप सिर्फ चोटी सी गुजारी सिर्फ अभी तक इस वीडियो को like नहीं कियें तो like कर दीजिए और साथ ही channel को subscribe करके यहाँ पर bell icon पर click करके all page set कर दीजिए दोस्तों like और subscribe कि आपके पैसे नहीं लगते हैं सिर्फ हमें motivation मिलता ह है इसलिए इस वीडियो को like करके channel को जरूर subscribe किजिएगा तो आपका ज्यादा समय बरबाद ना करते हुए चलिए अपने topic की तरफ चलते हैं Chrome browser open कर देने के बाद यहाँ पर search box में type करना होगा forget gmail id इस लिए फोर्गेट gmail type कर देने के बाद यहाँ पर आपको click करना होगा click कर देने के बाद यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा इस लिंग को open नहीं करना है यहाँ पर आ जाना है और यहाँ आपको दूसरे नमबर वाला link account.google.com इसे यह open करना है यह आप ध्यान email अब यहाँ पर आपको अपना mobile नंबर डालना है अब जिस mobile नंबर से email ID create किये हैं तो आप अपना वे mobile नंबर यहाँ पर एंटर किजिएगा मूबाइल नमबर इंटर कर देने के बाद आपको क्लिक करना होगा next अब यहाँ पर आपको अपना first name डालना होगा और इसके बाद last name तो यहाँ पर मैं अपना first name और इसके बाद last name डालता हूँ तो यहाँ पर अपना मैं first name डाला हूँ और इसके बाद यहाँ पर मैं डाला हूँ last name first name और last name डाल देने के बाद यहाँ पर क्लिक कीजेगा next अब यहाँ से आपकी phone number यह verify करता है इसके लिए आपको click करना होगा send अब यहाँ पर आपके phone पर एक opt जाता है वह opt को यहाँ पर इंटर करना होता है मेरे mobile पर वह opt आ चुका है जैसा कप देखर kehreya है और इस number को यहाँ पर इंटर करना होता है oh TT डाल देने के बाद आपको click करना होगा यहाँ पर next है तो यह पर आप देख रहे हैं कि मैं यहाँ पे अपने नंबर से इतने email id create क्या हूं और यह email id क्या है यहाँ पे यह भी दिखला रहा है साथ ही आपको यह भी पता चल जाता है कि आप अपने नंबर से कितने email id अब तक create कर चुके हैं तो इस तरह से आप पता लगा सकते हैं कि आपके mobile पाइल नंबर से कितने email id create हुआ है और साथ ही आप यह भी पता लगा सकते हैं कि हमारा वह email id क्या है उमीद करता हूं आपको यह वीडियो समझ में आई होगी और आपके काम क्यों होगी दोस्तों गर वीडियो अच्छे लगे तो इसे लाइक किजिए शेर किजिए अपने दो